हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू गैत्मर इंफो यूट्व चैनल आज जो जी के कॉश्चन्स रहेंगे कॉश्चन्स विट आंसर्स इन हिंदी लेंग्विस और आज का जो जी के कॉश्चन्स हैं उनका टॉपिक है हिंदु धर्म से संबंधित महत्पूर्ण प्रिश्ण उत्तर हिंदु धर्म से जुड़े हुए कुछ इंपोटेंट जी के कॉश्चन्स आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी जो कि आपके लिए बहुत ही इंपोटेंट रहेंगे आपके competition examination के लिए किसी भी level का आप examination दे रहे हैं उन सभी examination के लिए आपको ये questions काफी help रहेंगे वीडियो को आइन तक देखेगा और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को like and share कीजेगा हिंदू धर्म से संबंदित महत्पूर प्रिश्णुपतर बैसे तो ये बहुत बड़ा topic है बट कुछ important questions मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी सो चलिए start करते हैं फॉस्ट question है हिंदू धर्म को संस्कृत में क्या कहा जाता है हिंदू धर्म को संस्कृत में क्या कहते है और इसका correct answer होगा सनातन धर्म नेक्स्ट question देखेंगे विश्व में किंदे सो में हिंदू धर्म के अन्युयाई सबसे अधिक है और इसका answer होगा भारत, नेपाल and मौरिशश नेक्स्ट question देखेंगे विश्व का सबसे प्राजीन धर्म कौन सा है इसका answer अगर आपको आता है आप comment कीजिए answer is सनातन धर्म नेक्स्ट question आर्यो की शब्विता को क्या कहते है आर्यो की शब्विता को क्या कहा जाता है और इसका answer होगा बैदिक शब्विता नेक्स्ट question देखेंगे हिंदु धर्म सास्तर के चार वेद कौन कौन से है आंसर रिग वेद, शाम वेद, अथर वेद येजर्व वेद नेक्स्ट कोश्चन आर्यो की भासा कौन सी थी? आर्यो की भासा तो इसका आंसर होगा संस्कृत आर्यो की जो भासा थी वो शंस्कृत भासा थी नेक्स्ट कोश्चन अनुयाईयों के आधार पर अगर हम हिंदु धर्म का देखें तो विश्व में कौन सा इस्थान है आंसर होगा तीसरा अनुयाईयों के आधार पर हिंदु धर्म का विश्व में तीसरा इस्थान है तीसरा सबसे वड़ा धर्म है किस काल में आर पूरे भारत में च्छा चुके थे और आंसर बैदिक काल नेक्स्ट उत्तर बैदिक काल में बनने वाला सबसे पहला नगर जिसमें पक्की इटों का प्रियोग किया गया था वह कौन सा है आंसर कोशाम भी नेक्स्ट कोशन रिगवेद में कितने वेदों का उलेख मिलता है रिगवेद में कितने देवों का उलेख मिलता है आंसर 33 देवों का नेक्स्ट कोशन रिगवेद में मिलने वाला सबसे पहला मंत्र कौन सा है और आंसर होगा गायत्री मंत्र ये जुर्व वेद को कितने अध्याए में बाटा गया है? अंसर 40 भारत के इतिहास की सबसे पहली संगीत अत्मक पुस्तक के नाम से किसको जाना जाता है? साम वेद को बैदिक काल में एक परिवार के मुखिया को क्या कहकर संबोधित किया जाता था? परिवार के मुखिया को क्या कहते थे? आंसर कुलप बैदिक काल में किन चार समाजिक कृतियों का पिर्चलन नहीं था? और आंसर है बाल मिभाय, पर्दा पर्था, सती पर्था और अस प्रश्यता ये बैदिक काल में नहीं थे नेक्स्ट, चार यूग कौन कौन से है आंसर आता है तो कमेंट कीजिए और आंसर इस सती यूग, तरेता यूग, द्वापर यूग और कल यूग नेक्स्ट कॉश्चन, हिंदू धर्म में कितने उपनिशद है, अंसर एक सो आट नेक्स्ट, सत्य मेव जैते बाग कहां से लिया गया है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी टाइम रिपीट हुआ है ये कॉश्चन अंसर, मंडो कुपनिशत से, सत्य मेव जैती बाग मंडो कुपनिशत से लिया गया है नेक्स्ट, स्रीमद भागबद गीता का तीसरा अध्याय कौन सा है, अंसर, कर्म यूग नेक्स्ट देखेंगे, हिंदू धर्म में प्राणों की संख्या कितनी है एंड आंसर, अठारा नेक्स्ट कॉश्चन सबसे प्राचीन बेद कौन सा है, जो चार बेद हैं, उनमें सबसे प्राचीन बेद कौन सा है आंसर, रिगवेद नेक्स्ट कॉश्चन गायतरी मंत्र की रचना किसने की? गायतरी मंत्र आज हम सबी जानते हैं, पढ़ते हैं, इसकी रचना किसने की? आंसर, रिशी विश्वा मित्र ने next हन्मान चालीसा के रचेता कौन है हन्मान चालीसा के रचेता answer तुलसी दास जी next question हिंदु धर्म के पौराड़िक कथाओं में किसे मिहिर कहा जाता है मिहिर जो कहा जाता है सब्त का प्रयोग किया गया है वो किसके लिए किया गया है answer शूरदेव के लिए लंका पती रावण के बाहन का नाम क्या था ये भी important question है और इसका answer आता है तो comment कीजिए answer is पुश्पक बिमान रामायन की रचना किसने की रामायन आप सभी जानते हैं रामायन की रचना किसने की थी answer इसका कीजेगा and सही answer है महरिशी बालमी की जीन है जो रामायन की रचना की लिखी गई थी सबसे पहले वो बालमी की जीन है रामायन की हिंदी अन्वाद जो तुलसी दास जी का ग्रंथ है वो कौन सा है जोनोंने रामायन को हिंदी में लिखा वो है रामचरित मानस जो रामायन संस्कृत में थी उसका हिंदी में अन्वाद किया गया और तुलसी दास जी ने रामचरित मानस क्रंथ लिखा कौन सा वेद गद और पद दौनों में रचत है और इसका करेक्ट आंसर है ये जुर्ब वेद तो फ्रेंड्स ये थे आज के हिंदु धर्म से जड़े हुए most important gk questions जो की काफी times repeat के गए है examinations में पूछे गए हैं वैसे कोई भी topic हो एक particular किसी भी topic से related अगर हम gk की बात करें तो limited नहीं होते हैं उससे related काफी questions बनते हैं तो यह यहाँ पर मैंने कुछ important gk questions आपको इस वीडियो में दिये हैं इसके अलाबा हिंदु धर्म से जुड़े हुए और भी बहुत से questions हैं जो मैं आगे आपको in future videos upload करूँगी और सारे subject wise आपको topics cover करूँगी आसा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को like and share कीज़ेगा और इसी तरह की जानकारी के लिए चैनल को subscribe करके रखेगा and well icon के all option को press कीज़ेगा जिससे आपको शारे notification मिल सकेंगे thanks for watching